दोस्तों नमस्कार मैं उर्मिला सर्मा राइपुल 36 गड़ से आपके अपने चैनल उर्मिला गार्डन चैनल से आप सभी मित्रों का स्वागत करती हूं तो दोस्तों आप हमें बहुत सपोर्ट कर रहे हैं हमें पता है तो इसी तरह से हमारे वीडियो देखते रहे हैं तो आएए चलते हैं आज हम करते हैं गार्डन टूर और गार्डन में करेंगे धेर सारा काम और धेर सारी बजेटेवल हार्वेस्टिंग आप लोग कहते हैं कि ह हम सिर्फ हर्वेष्ट करते हैं ऐसा नहीं है हम उगाते हैं तब तो हर्वेष्ट करते हैं है कि नहीं तो चलते हैं उगाएंगे भी और साथ में हर्वेष्ट भी करेंगे और आप लोगों को भी मैं कहूंगी कि अगर स्वस्त जीवन जीना चाहते हैं तो आये चलते हैं और ग प्यारे मित्रों का शहिलिउंका दोस्तों का दिल से स्वागत है हमारी खुपशूरत हरी भरी लहाल हाति छत्मी तक हमारा प्ालक है दोस्तों सुबह हमारी हो जाती है उसाड़े चार-पांच बजे लेकिन और भी बहुत सारे काम रहते हैं जैसा कि आपको पता गौ सेवा मेरी पहली प्राथमिकता दूसरी जो है मेरी ये पोधे हैं तो सबसे पहले उनकी सेवा करती हूँ देखवाल करती हूँ देखे सोर्योदे हो रहा है ज्यादा लेट नहीं हुआ है छत में आने पे तो दोस्तो कल मैंने ढहर सारे इनकी साप सफाई करी लेकिन ये द मनजरी नहीं तोड़ी तो ये फिर पोधा सूखने लगता है पोधा कमजोर हो जाता है पोधी की ग्रोथ रुख जाती है तो ये मनजरी तोड़ना जितनी बार मनजरी अभी ये टाइम मनजरी का है बार बार मनजरी आएगी बार बार आपको तोड़ना है तो आपको पोधा जो है अच्छा रहेगा अच्छी पत्ति आएंगे तो मैं आपको ये बताने के लिए कर रही हूँ मार में मैं करूँगे और भी मैंने तोड़ा है जैसे देखे इसका मैंने तोड़ा है तो ये कितना अच्छा खेल रहा ये देखे तोड के मैं रखती शैके आसे फेकते नहीं हैं इसको कहीं भी कंटेजर में आप कंपोस्ट होने के डाल दीजिए आपको फिरी की खाद में लेगी और यह तुलसी के पत्ते कंपोस्ट में डालना बहुत अच्छा रहता तो यह मंजरी वगएरा कश्रे में नहीं मतलब अच्छी जगह पे इसको करिए इसको अपने क्यारी में भी विखेर सकते हैं तो इस तरह से इनके मंजरी कैंजरी में तोड़ दीजिये देखे हमारी धनिया में पताई नियुक आया तके म क्यारिया इसमें और इतना मैं ने बाजी तब साफ किया था और इनको थोड़ा मुक्त किया अपने पहुद को f और छोटी छोटी फिर फिर निकलेंगे फिर उखाड़के फेकना पड़ेगा इस तरह से हमने इनको मुख्त गिया तो दोस्तों एक शिकायत आप लोगों से जब मैं बहुत ज्यादा मेहनत करती हूं तब आप लोग वीडियो नहीं देखते हूं कल हमने बहुत मेहनत करी इसल दोस्तों आज मैं इसको भी इनको निकालूंगी है देखे इस तरह से यह सारा कुछ क्योंकि कल काम करते करते थोड़ा टाइम हो गया था आप इनकी भाजियां ले सकते हैं मैं भी लूँगी भाजियां तोड़ लूँगी और बाकि मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से हम पॉदें फ्री में लहला आती हैं हम कोई चीज नहीं खरिदते हैं लोगों का एक सवाल रहता है कि खर्च होगा यह होगा तो पोस्ते हैं कि कितना खर्च हुआ हां अपनी सेहत के लिए अपने आ जो आप खाएंगे उसके लिए आप पूछतें कितना प्रसा लगा मार्केट जाते हैं सबजियां खरते ऐसी ऐसी मिलती है आपको लाल भाजी मार्केट में बताना तो ज़रा तो दोस्तो हमारी साप सुतरी जगह है यहां मैं नीचे रख रही हूं बाद में इसको मैं फूर्सत से तोड़ोंगी अभी इनको मैं ऐसे उखाड़ लू सबको साप कर लो तो दो क्यारियां हमारी मुक्त हो गई दोस्तो इसमें एक बड़ा सुन्दर सा लौकी हुआ है बट इसमें हो नहीं पाएगा इसमें इतना पोशक तत तो उसको नहीं मिल पाएंगे बेल बर्गी सबजीयों के लिए ज्यादा बड़े कंटेनर की जरूरत होती है मैं देखें ऐसे मिट्टी भी जड़ रही है पर कोई बात नहीं यह हम अपनी लहलाती हुई भाजियां लेते हैं और फूल देखकर आपका मन प्रसन्न होगा आपके घर का बाद दबरन अच्छा रहेगा लगाओ आप भी छोड़ो विस्तर तो यह भी हमारा मुक्त हो गया देखें कर लेते हैं यह देखें यह भी इससे भी हमने ठेर सारी भाजिया निकाल ली भाजियों को मैं फिकूँगी नहीं इसको हम तोड़ लेंगे और बाकी हम कमपोस्ट होने के लिए बनाएं गये तो हम बताते हैं आपको हम कैसे कमपोस्ट बनाते हैं और किस तरह से हम फ्री की गाडनिंग करते हैं देखें एक चोटा सटमाटर है इसको मैंने छोड़ दिया यह देखे हमारे फोल यह जो देशी वाले हरसकस है खूब खेल रहे हैं आज तो इसमें प्रासी कलियां आई हैं जब अच्छे से खेलेगा न तो मैं आपको दिखाऊंगे तो चल्दे चलते हैं उपर की छट में तो यह देखे कितनी भाजियां हमारे यहां हुई हैं अब तो आप अपने ही गाडन की जो शुरूब में आपको थोड़ा एक-दो बोरी लेना पड़ेगा मिट्टी तो आपके भारत में रहते हैं मिट्टी मिल जाएगी हम कोई फॉरें में नहीं रहते हैं तो मिट्टी आज सपास आपके मिल जाएगी अगर आप करना चाहे तो और एक मैं बहुत अच्छी बात आप लोगं को दोस्तों बताना चाहती हूँ, ये करमता है, अगर आप गार्णिंग करते हैं, अगर आपको गार्णिंग का सौक है या आता है, तो आप किसी भी तरह की बीमारी से दूर हो जाएंगे, आपका मन सांत रहेगा, चित सांत रहेगा, वियादारी से बहुत जाधा मतलब नहीं रहेगा, आप इस चीज से भी उपर उठ जाएंगे, कि आपको कौन क्या कह रहा है, कहने दो, तो आप में ये आ जाएगा, तो उठिए, विस्तर छोड़िए, और होगा ये सबजियां, तो दोस्तों आज मैं लोगी, पानी में बहुत अच्छी लगती है, बहुत टेश्टी बनती है, दोस्तों, इसको इस तरह से तोड़के फिर इसको थोड़ा साफ करना रहता है, साफ क्या, इसके जो हलके से पत्ते जो मुर्जायर है, या सुखे जैसे दिखें, उनको आप काड़ दीजे, बाकि इसको वा देखो, तो यह देखें, और अगर आपको इन से बीज बनाना है, सीट्स बनाने है, तो इनको आप छोड़ दीजे, दोस्तों, इन ही से सीट्स बनते हैं, काले काले सीट्स रहते हैं, जब आप इनको छोड़ देंगे, यह पक जाएगा, फिर इसको आप तोड़ लीजे, त आपको ढेर सारी नेक्स्ट वार प्याज मिलेगी इसी से सीट्स बनते हैं तो दोस्तों हम चाहें तो हर पौधी के सीट्स अपने घर में तयार कर सकते हैं हमको मार्केट जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी इस तरह से हम तोड़ेंगे प्याज भाजी आज टमाटर, मिर्ची, धनिया, पालक हर चीज का खीरा कक्ड़ी जो भी आपके हाँ आप एक बार उगाते हैं, उसकी सीट्स आसानी से तयार कर सकते हैं, मैं प्याज की सीट्स, पालक की, मेथी की, सब कुछ धनिया, मेथी, ये सारा कुछ घर का ही रहता है, दोस्तों मेरे, ये देखे, ये हमने प्याज तोड़ लिए, अब क्या है ना, अब जैसे इसको मैं छो पचीस दिन में ये तयार हो जाता है, तो जब आपको उगाना हो, या जब उगाने का टाइम हो, तो भी इस पचीस दिन पहले इसके पौधों को आप डाल दीजिए, वो तयार हो जाएगा, और इस तरह से गहास वास कहीं दिखती है, तो उसको आप उखाड दीजे, बहुत लोगों से मैं बार बार कहती हूँ कि आप जीरो बजट में सबजियां उगा सकते हैं, मिट्टी आपको अपने आसपास मिल जाएगी, और थोड़ी सी खाड आप सुरू में ले आए, और बाद में आपके गार्डेन का गार्वेज इतना निकलेगा, कि आपको किसी खाड की जरूरत कहीं बाहर से लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कैसे मैं आपको बता रही हूँ कि हम किस तरह से खाड को आसानी से तयार कर सकते हैं, और उसी खाड के डिब्बे में आप पौधे भी उगा सकते हैं, जैसे ये हमारा खाड का ही कंटेनर है, जिसमें नीचे खाड बन रही है, उपर हमने लौकी लगा दिया है, तो ये सारे पौधों में अपने घर, आप देखती होंगे कि मैं घर से बनी हुई खाड ही डालती हूँ, जैसे ये नीचे हमारे ज़ाडू लगता है, तो भई, अगर सुनार के दुकान में ज़ाडू मारेंगे, तो थोड़ा बहुत तो सोना निकलता है, तो इसी तरह से हमारा जो ये नीचे गिरता है ये देखिए, तो ये सारा कुछ खाद ही है, तो इसको भी हम ज़ाडू मार कर एक जगह कमपोस्ट बनाते हैं, कमपोस्ट बहुत आसानी से बन जाता है दोस्तों, किसी भी तरह का पत्ते, सुखे पत्ते पके हुए पेड़ या जिनकी आप फ्रूटिंग ले चुके हैं वो सारा कुछ आप इस तरह से डिब्बे में डालते जाएए देखे और किसी भी तरह की कोई स्मेल नहीं तरीका क्या है आपने एक लेयर ये कचड़े की डाली दोस्तों पका हुआ खाने के आप खाद कोशिस मत करिएगा उससे स्मेल आती है उससे केड़े हो जाते हैं और वो पौधों को नुकसान करता है वो सड़ता कंपोश्ट होने से बदबू आती है लेकिन इसमें किसी भी तरह की स्मेल नहीं आती है बहुत आसानी से अगर मैं छू रही हूँ तो आप समझे किसमें गायों को खिला सकते हैं बाई दबे अगर आपके मन में नहीं है गायों के लिए ऐसा कोई भावना तो आप उसको इसमें डाल सकते हैं फ्रूट के छिलकों की खाद बहुत अच्छी बनती है तो आप इसमें डाल सकते हैं वेजिटेवल के छिलके फ्रूट के छिलके इस तर से आपने डाल दिया कितनी जल्दी तयार होगी मैं आपको बताती हूं इस तरीके से कमपोष्ट बनाने में दोस्तों हमें मिट्टी लेने कहीं जाना नहीं पड़ता है हमारे गमलों से या हमारे पास रहती है तो इस तरह से देखे अब एक लेयर हमने उसमें डाल दिया जो भ माटर हमारा पकने को हो रहा ना इसका जो पौधा निकलेगा हम इसको इसमें डाल कर कमपोष्ट बनाएंगे तो यह हमारा एक लेयर इसमें चला गया मतलब तेजी से अगर आपको खाद बनानी है तो यह तरीका अपनाना होगा और किसी तरह की इसमेल नहीं चाहिए तो एक यही तरीका है जिसमें बहुत जल्दी से खाद आपकी तयार होती है और बगएर इसमेल का अब हमने डाल दिया ना अब एक लेयर हम डालेंगे यह मिट्टी की देखें एक हां से काम करती हैं आप लोगं को पता अब इस लेयर को हम इस तरह से कर देंगे अब इसमें हमको क् मिट्टी डालने का कारण मतलब दो-तीन कारण है जो मैं आपको बता रही हूँ पहला कारण यह है कि आपको किसी भी तरह की smell नहीं आएगी मिट्टी से यह कभर होता जाएगा दूसरा कारण है मिट्टी के संपर्क में आने के बाद जो भी आपने कमपोष्ट होने के लिए गारवेज या किचनवेश्ट डाला है वो बहुत तेजी से कमपोष्ट होता है तिसरी बात यह तभी कमपोष्ट मैं आज पढ़ रही थी कहीं पोष्ट किसी ने लिखा कि हम तो इसको कितने दिन से खाद बना रहे हैं चीजे सुखी डाले तो वो नहीं होगा इसलिए आपको जब भी आप अपने पौधों में डालते हैं आप थोड़ा सा पानी इसमें डाले बलकि रोज डाले और इसके बाद इस तरह से इसमें धकन लगा दे पानी डालकर धकन लगा दे हमेशा देखें कि आपका जो कंटेनर है इस कंटेनर में नीचे से भी होल रहे जहां से ये पानी निकले और एकात होल ऐसे भी रहे ये देखें ताकि इसमें जो अब देखें यहां तक इसमें भरा हुआ है ना सब कंपोश्ट हो रहा ये देखें तो यह ताकी मतलब इसमें जो gas क्योंकि जब यह compost होगा तो गेस बनेगी गेस बनेगी तो आपका यह container अगर आपने ढकन बंद करदिया है उपर से टाइट ठकन बन किया और आपने नहीं किया तो फर्स्ट हो तो यह कंपोस्ट नहीं होगा क्योंकि अगर इसको एर नहीं मिलेगी तो कंपोस्ट नहीं होगा सेकेंड आपका डबा फट भी सकता है बलाश्ट हो सकता है गैस से तो बहुत आसान तरीके से आपने सीखा यह आपक पचास-साठ दिन में मतलब दो महीने में अराम से ये आपका खात बहुत अच्छे से बन जाएगा जब ये बन जाए दो महीने बाद इसको निकाल कर बाहर कर दीजे खात को कंटेनर से और इसके बाद इसको दो-तिन दिन धूप में सुखा कर जो चीजे बड़ी हैं लकड़ी ये देखें ये जो बीच-बीच में हमने डाला नहीं हमारे घर की कमपोष्ट है हम कहीं लेने नहीं जाते दोस्तों देखें हम कोई मार्केट नहीं जाते हमें जरूरत नहीं पड़ती है और हमारे पौधे इसी तरह से लहला आते हैं इसी तरह से फूरूटिंग करते हैं कि कि ये बहुत दिन से पौधा लगा है ये तूट न जाए मैं आपको बता रही हूँ ये भर गया इसको बलकि मैं कम करना चाहरी हूँ और करेले को एक अच्छा बात अबरण देना चाहरी हूँ ताकि ये अच्छे से मतलब फले तो इस तरह से दोस्तों आप घर में कमपोस्ट तयार करके बस आपको विश्तर छोड़ना होगा क्योंकि देखे फर्स्ट तो विश्तर छोड़ेंगे तो आप इतने तंदुरस इतने हल्दी हो जाएंगे टाइम से ओवर बेट नहीं होंगे आपका डाइजेशन अच्छा रहेगा आप औरगैनिक खाएंगे तो आपकी से जहत भी अच्छी रहेगी आपके अंदर जहर नहीं जाएगा आप जो है बीमार नहीं पड़ेंगे आप डाक्टरों की लाइन से बचेंगे दोस्तों मैं आपको बताओं अब मैं क्या कहूं मेरे को बोलना ने चाहिए सुब्ब सुब्ब अपने लिए लेकिन मैं आपको ब मैं क्या बताओं आपको बहुत बेकार चीज है तो उस चीजों से आप बचेंगे डाक्टरों की लाइन से देखे हमारा पुदीना कितना बढ़िया हुआ है दोस्तों मैं सोच रही हूँ है एक दिन इसको काट करना किसी गरने वाले को देखे आ जाओंगी बोलूँगी ये पुदेने की घर में खपत नहीं है हमारे तो हम उसको दे देंगे देखे हमारी लहला हाती हुई चौलाई अब आप यह सोचिए कि इसको आप खाएंगे तो आपका डाइजेशन कितना अच्छा रहेगा और सेहत कितनी अच्छी रहेगी चौलाई कहां इतनी बढ़िया मिल चते हैं आपकी आखों के सामने देखतें अब यह सोरज मुखी को कितने दिन हुआ लगाए लेकिन आप डेखे कीतिना बड़ा बड़ा हो गया है अब वही है कि इसकी भाजियों को मैं तोडने पाई हूँ तो यह भाजियां भाजियों से दबा हुआ है पर मैं धीरे धीरे करती हूं दोस्तों एक साथ कैसे कर सकती हूं बताये मैं ही अकेले करती हूं तो नहीं हो पाता ना तो कोशिस करती हूं कि मैं सब के साथ अच्छा कर पाऊं क्योंकि हर पौधा दोस्तों कुछ कहता है वो बोल जैसे मैं कहीं जा रही हुँ ना गाहे रास्ते में खड़ी है तो मैं इसको कैसे सब ठीक है ना सब बढ़ियां है ना मैं डॉक से भी बाते करती और वो भी हां करके मतलब जवाब देते हैं यह लाल भाजी बहुत अच्छी वाली है दोस्तों लेकिन क्या क्या खाले अब आप सोचिए कि एक सवाल था हमारे इसमें कि क्या हम छत पे सबजियां उगा कर अपने घर में पूरा कर सकते हैं हां दोस्तों कर सकते हैं और अपने पडोसियों को भी कभी कभी दे सकते हैं कभी नहीं हम तो अपने कहते हैं देते हैं देना भी चाहिए क्योंकि क्या करेंगे तो दोस्तों बांट के खाना चाहिए क्योंकि इतनी फ्रूटिंग होती है ना आपकी मेहनत जो है देखे हाँ एक सवाल आया था कि क्या 15 दिन में टमाटर ऐसे हो सकते हैं हाँ जी हो सकते हैं क्यों नहीं हो सकते हैं आपने अगर स्वस्त पौधे लाए हैं पौधे हल्दी हैं पौधे बड़े भी थे मैच्योर भी थे और आपने उगा दिया तो बिल्कुल हो सकते हैं वैसे 15 से 20 दिन हो रहा होगा ऐसा कोई कसम खा के हमने नहीं बोला था कि हाँ 15 दिन ही है लेकिन इसका वीडियो पड़ा हुआ है मैं सही टाइम बताऊंगी ये मिर्चियां हमारी हो अबसूरत और हम धेर सारी सब्जियां उगाते हैं और आपसे बारवार कहते हैं कि छोड़ो विस्तर उठो क्या रखा है टाइम से उठो टाइम से सो और सब्जियां उगाओ अपने घर से और गयनिक से का है मार्केट में लाइन लगाना मार्केट जाना इतनी गर्मी में अनी बराइटी है कि पालक, धनिया, मेथी, लाल भाजी, चौलाई, यह देखिए हमारा क्या कहते है उसको, सेम, यह सारी धेर सारी चीज़े, प्याज भाजी, ब्रोकली, ब्रोकली अभी भी हमारे फ्रिज में रखी हुई है जो हमने तोड़के लिया था, अभी हमारे पास यह है इसमें, कितना बड़ा हुआ है यह वाला देखिए हमारा ब्रोकली, तो यह पौधे सिर्फ और सिर्फ इतने स्वस्त हैं कि मैं इनको अपने घर से बनी हुई, खाद देती हूँ, और अपने घर, मतलब अपने हिसाब से, अपने आसपास की चीजों से, जो हमें प्रा अकृतिक रूप से तयार होते हैं, प्रकीत उनको खाद देती है, प्रकीत उनको पानी देती है, तो इसलिए प्रकीत के हिसाब से अगर आप अधे लगाएंगे, और टाइम के हिसाब से, यानि सीजन के हिसाब से, तो आपको कोई संका नहीं कि आपको फ्रूटिंग ना मिल असे गुच्चो में हमारी सेम जो है दोस्तों फल रही है आप देख लेजे कितने दिन से हम सेम खा रहे हैं और ये लगातार हमको फुरूटिंग दे रही है और बहुत सुन्दर वाली मतलब टेस्टी और असे गुच्चो में फल फल ही हमको गर्मी में बढ़ियां मिलेंगी तो इस तरह से आप भी त्यारी करिए आप देखे टमाटर लेके पूरा एक चक्कर अपने गार्डन का हमने लगा लिया लेकिन टमाटर हमने नहीं रखा तो अब दोस्तों हम रख देते हैं टमाटर तो दोस्तो हमारे कंटेनर में ज़्यादा जगह नहीं बची है थोड़े मोडी जगह बची है तो उसमें हम इस तरह से देखे गुच्छों में फले हुए हैं हमारे टामाटर तो इनको हम रख लेते हैं अब क्या चाहिए मैं तो इसको प्रसाद की तरह मानती हूँ दोस्तों क्योंकि यह हमको सच में प्रसाद की तरह और गयनी कितना इसका कोई मोल नहीं है आप लोग बोलेंगे इतने में तो मार्केट में मिल जाता है पैसा क्यों देखते हैं आप यह देखे ना कि हम जहर नहीं खा रहे हैं यह देखे ना पैसा तो ठीक है बहुत पैसे वाले लोग भी होंगे हो सकता हमारा वीडियो बहुत पैसे वाले देखते हों और मेरे को ऐसे दिरिष्टी से देखते हों कि क्या करते रहती है ये लेकिन दोस्तों एक वार अर्गैनिक कमोल समझेंगे न तो पैसा जीरो है जब इंसान की तव्यत खराब होती है और सरीर में प्रॉबलम आती है तो पैसा कोई मतलब करने रहता है समझ गया मतलब का मींज सरीर आपका इतना ठक चुका होता है कि पैसे से भी आप अपनी सेहत को नहीं खरिश सकते हलाकि पैसा जीवन के लिए बहुत जरूरी है लेकिन सेहत उससे भी ज़्यादा जरूरी है तो फर्स्ट सेहत सेकेंड पैसा और क्या फायदा ऐसे पैसों का जो सही काम में न लगए है डाक्टरों की लाइन में लगके आप अपने पैसे जाके देखे आओ अनापसनाप पैसे तो इसलिए थोड़ी से महनत करें नहीं कर सकते हैं तो आप माली से तो मैं नहीं कह सकती लेकिन कोई ऐसे व्यक्ति को जो खानकार हो उसके देख रहे में करवाएं आप लेकिन अपनी छत पर हम कहते हैं लोग बहाना करते हैं कि हमारे पास तो जगह नहीं है हमारे पास जगह है लेकिन यहां नहीं है तब भी आप देखे हमने कितनी सबजियां गाई है ये तो अटेनियम है कितना सुन्दर खिला हुआ है दोस्तों देखिए अब ये धीरे धीरे अपने उसमें रंग में आ रहे हैं और ये खिलना सुरू हुए हैं डॉर्मेंसी से बाहर आ रहे हैं इनके लिए सही बातवरन मिल रहा है तो अब ये खेलेंगे ये पौधे को कुछ दिक्कत है दोस्तों मैं थोड़ी देखती हूँ ये देखे हमारा एक इस तरह से ये खिला हुआ है पराजिता और इधर भी ये ये अरे भी कम है और बांकी ओवेसम और कुछ मेरे जो हैं ग्राप्टेड वाले हैं ये जो हमारे पास ये थाई बराटी है ये वाला छोटा है बीजों से लगाया है हमने सीड से यहां भी हम सीड से उगा रहे हैं धेर सारे अडेनियम में सीड से उगा लेती हूँ खुदी उगा लेती हूँ हमारे अडेनियम में सीड पोट आते हैं तो मैं खुदी उगा लेती और हमारे राधा कृष्ण जी बासुरी बजा रहे हैं और उनके इधर गाए और हिरन ये सुन्दर सा एक हमारा जो है बॉन्चाय जेट प्लांट का दोस्तो हमने आप से कहा न कि हर पौधा कुछ कहता है ये देखिए इसमें रूट रॉट हुआ था इसको मैं बचाने की कोसित कर रही हूँ बड़ा पुराना बड़ा खुबसूरत पौधा अभी देखिए यहां से ये ये जो खराब हुआ है तो इसको मुझे कट करके और फं दोस्तो इसको यहां से काटना चाहिए जहां से साफ हो मतलब यह जैसे यहां से गल रहा है ना तो यह मतलब की खराब को निकाल देना चाहिए कोसित कर रही हूँ दोस्तो इसको बचाने की पता नहीं बचेगा नहीं बचेगा क्योंकि रोज रोज इसके लखरे चल रहे हैं पाती हूं कि मेरा पौधाय सफ हो गया अब इसको मैं ठीक कर दूं अच्छे से रख दूं तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट्स और सस्क्राइब करना और कुछ सलाह चाहिए आपको या मुझे देना चाहते हैं तो जरूर बताना या आपको कुछ आपका कमेंट्स आपका लाइक मुझे मोटिवेट करता है मुझे एक साहस देता है और मुझे लगता है कि मैं एक सही दिसा में काम कर रही हूं लोगों को मोटिवेट कर रही हूं मैं भी कि आओ हम चले और गयनिक की ओर अगर हमें स्वस्त जीवन जीना है मृत तो न तो सस्क्राइब कर लेना पांच मिनट मुझे लगेंगे इन भाजियों को साप करने में यानि ये वाला भाग है इसको हटा दूँगे और जो सौप्ट वाला है उसको ले लूँगे बांकि ये जो मैं खाद बना रही हूँ उसमें जाएगा ये सब और इसमें जो मिट्टी रहते हैं इसके बज़ा से बहुत तेजी से कमपोश्ट होता है तो दोस्तों इसको साप कर लूँ मैं देखे कितनी संदर ताजी भाजिया हमारे लिए मिल गई हमें कहीं मार्केट जाने के ज़रत नहीं है और ये जो निकला इसी से फिर नई भाजिया तयार होंगे मतलब यही हमारे पहले हम इसको कमपोश्ट वाले डिबबे में डालेंगे फिर ये कमपोश्ट होगा 40-50 दिन सब्सक्राइब तो एक बार उगाने को लगता है इसके बाद बार वार उसी पौधे से दूसरे पौधे तयार होते हैं गार्डन के गार्वेस से ही हमें दुनिया भर की खाथ मिल जाती है तो दोस्तो हमारी वीडियो को यहां तक देखने के लिए यानि यहां तक पहुचे हैं तो आपने पूरी वीडियो देखें तो यहां तक पहुचने के लिए आप लोगों का स्रदय से आभार आप हमारी वीडियो को देख रहे हैं हमें सरावी रहे हैं और सबसे अच्छी बात तो अपने पोधों का विशेश ख्याल रखें तो दोस्तों बहुत बहुत आभार जय हिन बंदे मातरम जय चत्तीजगर्ण